Subscribe कीजिए Technical Guruji चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।
कमाल कर दिया। दोस्तों आज आप इस वीडियो को आगे देखते रहिए, मैं आपसे बात करने वाला हूं एक फ़ोन के बारे में जिसका नाम है Vivo Y66 और आपको बताऊंगा कि आप कैसे बचा सकते हैं अपनी मेहनत की कमाई के चौदह हज़ार नौ सौ अस्सी रुपये। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं Technical Guruji. चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों ये कोई आज की बात नहीं है, आज तक कंपनी ने सारे काम ऐसे ही किए हैं और यहाँ पे दोस्तों लॉन्च किया है एक नया फोन Vivo Y66, जिसकी एक बात तो माननी पड़ेगी कि फोन में 16 मेगापिक्सल का सेल्फी camera है और कुछ हो ना हो फर्क नहीं पड़ता, लेकिन आप उससे बड़ी ही कमाल की सेल्फीज ले पाएंगे मून लाइट फ्लैश के साथ में। मतलब पता नहीं क्या मजाक लगा रखा है, फोन लॉन्च कर दिया, फोन में ये, फोन में वो, फोन में मतलब भैया सारी पावर भर के दी है आपने चौदह हज़ार नौ सौ अस्सी रुपए में। बाजार निकल जाओ बाहर तो चारों तरफ होर्डिंग्स दिखते हैं, Vivo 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 camera and music, Vivo ये Vivo वो। आप किसी शॉप पे चले जाओ, बोलो शॉपकीपर को कि भाई मेरा बजट है पंद्रह हज़ार का, मुझे एक फ़ोन चाहिए, तो वो आपको डेफिनेटली यही फ़ोन प्रेजेंट करने वाले हैं और बताएंगे कि this is the best phone in the world पंद्रह हज़ार रुपए के बजट में। दोस्तों फोन की स्पेक्स पे बात करते हैं थोड़ी सी, तो यहां पे आपको मिलता है 5.5 इंचेस का एक 720p display. क्या फर्क पड़ता है 720p है तो भाई फोन में सेल्फी है ना, बाकी और क्या चाहिए। दोस्तों यहाँ पे जो प्रोसेसर है वो है एक ऑक्टा कोर सीपीयू। वो कौन सा ऑक्टा कोर है वो नहीं पता, वो किसी को भी नहीं पता, वो आपको फोन की स्पेक्स में कहीं नहीं मिलेगा, वो आपको Website में कहीं लिखा हुआ नहीं मिलेगा, कोई रिव्यूअर शायद आपको बता दे तो एक अलग बात है, वरना शायद आपको कोई बताएगा भी नहीं। आप ढूंढते रह जाओगे कि वो भैया है कौन सा ऑक्टा कोर। जब तक आप फोन खरीद के उसमें कोई बेंचमार्क को इंस्टॉल ना कर लो तब तक आपको पता नहीं चलेगा कि आपको इस फोन में मिलता है मीडियाटेक का 6750 प्रोसेसर, तीन जीबी की रैम, बत्तीस जीबी की फोन की इंटरनल स्टोरेज है। कोई बात नहीं, आगे बढ़ते हैं। दोस्तों इस फोन में आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर नहीं मिलता है, लेकिन क्या फर्क पड़ता है यार, सेल्फी मिलती है ना, फिंगरप्रिंट स्कैनर से क्या फर्क पड़ता है। आज की डेट में एक सात आठ हजार रुपए के फोन में फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल रहा है, लेकिन नहीं, हमको सेल्फी पसंद है भाई, हमको फोन की सिक्योरिटी से क्या लेना है यहाँ पे। दोस्तों और आगे बढ़ते हैं तो फोन में आपको जायरो सेंसर नहीं मिलता है, जहां तक मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि फोन के स्पेसिफिकेशंस में ऑफिशियल Website पे कहीं पे भी ये मेंशन नहीं है। लेकिन फोन जो है ना वो एकदम कमाल का फोन है। मतलब चौदह हजार नौ सौ अस्सी रुपए की कीमत में आपको एक ऐसा बढ़िया पैकेज मिलता है ना, क्या कहने उस बात के। यार क्यों ऐसा होता है, मुझे बड़ा गुस्सा आता है इस बात पे कि न सिर्फ कंपनी ऐसे फोन बना के लॉन्च करती है, ऐसे घटिया फोन, पीछे से बिल्कुल कॉपी मार रखा है आईफोन का, इंटरफेस के अंदर आइकन्स तक खुद के नहीं है मेरे भाई। मतलब फोन का जो डायलर वाला आइकन है वो, मैसेजिंग का जो आइकन है वो, सेटिंग्स का जो आइकन है वो, मतलब इंटरफेस पूरा का पूरा आईओएस का कॉपी मार रखा है। फिर बोलते हैं फन टच है, ये है वो है। एंड्रॉइड मार्शमेलो के साथ में आपको मिलता है और नोगट का अपडेट तो भूल जाओ।
कभी शायद आएगा नहीं। फोन के डब्बे को देख लोगे तो वहां आपको इतनी स्पेलिंग मिस्टेक्स मिल जाएंगी। स्पेलिंग का बोलूं मतलब ग्रामर मिस्टेक, कुछ कैपिटल स्मॉल पता नहीं क्या समझ नहीं आ रहा, बस लिखे जा रहे हैं मेड इन India बना बना के, ठीक है, camera और सेल्फी के अंदर India को जीना India, मतलब क्या यार, बहुत गुस्सा आता है इस बात के ऊपर। मतलब कुछ भी कचरा बना के लॉन्च कर देंगे, न सिर्फ लॉन्च कर देंगे, बाद में जो आपको दिखती है Unboxing और Review वीडियोस, वहां पर भी जो मन में आ रहे हैं लोग बोले जा रहे हैं। प्रोसेसर जो है, कोई बोलता है स्नैपड्रैगन 430 है, वो चाइना में है भाई, वो India में नहीं है। कोई बोलता है कि ऑक्टा कोर है, कोई जिक्र नहीं करता आगे। मतलब हद गुस्सा आता है यार कि पंद्रह हजार में क्या हम पागल हैं जो हम ये फोन लेंगे। फिर बाद में लोग जस्टिफाई करते हैं कि अरे ये तो ऑफलाइन मार्केट का फोन है, ये तो ऑनलाइन मार्केट का फोन है। अभी जियोनी भी लॉन्च करने वाला है, अभी एक जियोनी का ए वन आने वाला है, कुछ बीस हजार से ऊपर का फोन आएगा, वहां पे मिलेगा आपको मीडियाटेक का पी टेन प्रोसेसर। मतलब बड़ा एक यार फ्रस्ट्रेशन निकल के आती है कि मैं हमेशा कोशिश ये करता हूं कि आप तक सच पहुंचा दूं, आपको बता दूं कि आप अपने कैसे पैसे बचाओ, लेकिन फिर भी चारों तरफ से आपके जब लोग घेर के खड़े हैं आपको सेल्फी के जाल के अंदर फंसा के, तो मतलब कैसे काम बनेगा यार। Vivo का ये हो, Vivo का वो हो, ये फोन आ गया बढ़िया, मतलब Best Phone है दुनिया में, इसके ऊपर तो कोई फोन बनाया नहीं ना आज तक किसी ने पंद्रह हजार के। मतलब मैं अब यार क्या क्या करूं, मेरे को गुस्सा भी आ रहा है बड़ा और हंसी भी आती है कि कैसे हम लोग हैं यार। आप अगर आप किसी स्कूल में पढ़ते हैं, आप अभी टेंथ ट्वेल्थ क्लास में हैं, आपके पापा ने आपको प्रॉमिस किया होगा कि ठीक है बेटा रिजल्ट तुम्हारे आएंगे और तुम्हारे एग्जाम्स हो गए तो बाद में उनको फोन दिलाएंगे, बढ़िया। आपके पापा जाएंगे अपनी मेहनत की कमाई के लेके किसी दुकान के अंदर पैसे और बोलेंगे कि फोन चाहिए बेटे के लिए, वो पकड़ा देगा हाथ के अंदर Vivo का, ले लो Y66, Vivo का V5। अब Ranvir Singh ने साइन अप किया ना भाई, तो सेल्फी आएंगी अच्छी आपके फोन में। दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। Y66 के बारे में आप प्लीज भगवान के लिए उस फोन की तरफ मत देखो यार, क्यों लेते हो अपने पैसे, क्यों वेस्ट करते हो? क्या सिर्फ सेल्फी ही लगानी है आपको खींच खींच के? मतलब ब्यूटी मोड लगा दो ठीक है, फिल्टर लगा दो ठीक है, इतने मेगापिक्सल ये वो, अरे करोगे क्या उस सेल्फी का? Facebook पे तो अपलोड करने वाले हो, ठीक है, मान ली बात, सब लोग गेम्स नहीं खेलते, मैं प्रोसेसर को लेके पीछे पड़ जाता हूं, ठीक है हटा दो उस प्रोसेसर को। एक बेसिक फिंगरप्रिंट स्कैनर उस फोन में नहीं है, एक फुल एचडी डिस्प्ले नहीं है, 5.5 इंच का डिस्प्ले के अंदर 720p है, और बाद में लोग बोलते हैं कि हाँ it has got a very nice display, colours are looking very good. मतलब क्या यार, क्या बोल सकते हैं दोस्तों। बस आप इस वीडियो को प्लीज लाइक कर दो और Share कर दो अगर आप थोड़े बहुत भी सिमिलर थॉट्स रखते हो मेरे साथ में। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपका कोई सवाल या सुझाव है तो आप नीचे कमेंट करना मत भूलिएगा और बताइए मुझे और आपकी क्या राय है ऐसे ब्रांड्स के बारे में जो हम इंडियंस को ऐसे ही पागल समझते हैं और सोचते हैं कि जो सामने लेके आएंगे एक बार बड़े इवेंट का स्पॉन्सर बन जाओ और उसके बाद में बस ब्रांडिंग आपकी कर लो चारों तरफ में और जनता जो है वो आपके नाम में घूम के रह जाएगी और जो कचरा लेके आओगे सब खरीद लेंगे सब लोग। दोस्तों फिलहाल के वीडियो में इतना ही, देख लिया आपका बहुत बहुत धन्यवाद। लाइक Share Subscribe कर दो और बस जय हिंद, वंदे मातरम।